उर्पक्षे यत्तो सत्या सोवस्य महिमा इत्यत्र धोम मात्रनवादेना आवनियस्य इव सोईती शुर्ट्युक्त महिमा मात्रनवादेना सत्यत्विधानात सारवच्चाद कमपी सत्याम उर्पक्षी के अताई जैसे स्टांत पहले समझ लो यद आवनिय जोहती ऐसा विदा जोहती होम का अनुवाद कर दिया हो मात्र का कोई भी अवन हो हो कहां करना है प्रस्तोत किस अक्नि में करें हैं पांच अग्निय आदमी के पास अवनिय अग्नी भी गहरप प्रस्ता सब भीआप वसथ्य और प्रस्त्रों सब्रों तक आउस में भी अवनिय में contact अगने में वरन इगने में ही आवकाहूतीए। परको राता है, आवने में कहा गर उधर किनारे, इधर किनारे कहीं में टाल दो। यह आवा पस्तान है वह न उपर, यह न इधार, न उधार बीच ओ बीच जय अगने का दिनत तेज प्रज्वलन है, वहीं डाला है। इसको ना उसको ना में दर्दर नहीं प्यांकनेगा जिस प्रिकार से होम मात्रन वादेन आवनियस्य इव तर याँ पर भी क्या है? सो अस्य अस्य महिमा यद अस्य महिमा भवती सो सद्या भवती इस परभ्रम परमात्मा का महिमा मने सेल गुणो उनको अनुवाद करके कहा है? सो सत्या है अधे सगल गुण हाँ? सत्य हो गया आप कहसे कहते हो? गुण सब अनुवादे मिथ्या है अतात्विक है यह कहना आपके ठीक नहीं होम मात्रन वादेन आवनियस्य इव सत्य सुष्य महिमा इत्यत्र सा इसके द्वारिती शुरुट्युक्त महिम मात्रन वादेना शुरुट्युक्त महिम मात्र का कहीं भी हो सगोन वाक्या उपासर प्रक्रण में उपासर प्रक्रण में कहीं भी होगा सकल को इसे जान के करे महिम मात्र सकल को उणों को अनुवाद करके सत्यत्विदानात सारवच्य आदि कम अभी इस सारवच्य आदि उपासर प्रक्रण में ना हो तो भी वो भी सत्ती है और जो पासर प्रक्राण में है वो भी सत्य ही है, सत्य सोसि महिमा इत्यादेर, यह द्यपिव का आपको सकते हैं वेदानत एक देशी बीच में है, और यह तो इंदर के स्थुति वाला मंत्र में आया हुआ है, कहां इसको तुम वेदानत भुशा रहे हो, वेदानत से क्या ले निचे दियादे क्या सुक्त को, ये ना समुद्रम अस्रिजो महीर अपह, तदिंदर्विष्णी तेशवह, सत्यस्वस्य महिमा, नसन्नशे यंचोनिर अनुचक्रत। तत्वायामि सुवीर्यं तत्भ्रम्पूर्वचित्ये, ये नायति भ्यो भ्रिगवे धनेहिते, ये नप्रस्कन्व माविता। इंद्रो महारो दसी, पप्रथच्छव इंद्र सूर्यम अरोचयत, इंद्रेह विश्वा भुवनानी, ये मेरे इंद्र सुवानास इंदवह। ये सुगत का महत पुर्ण भागों को दी अपुरा सुप्तनी है, जिसमें हमें विशेश चर्चा करनी है, पूरपक्ष अपनी बात की हिसा उठाया है। इस सुगत कारते हे इंद्रा, जिस बल के दुबारा हे इंद्र समोदन है, ये ना बले ना आ समुद्रम असर जोह। आपने समुद्र पुर्ण सम्पूर्ण जगत और उसमें भी अपह, जल, विशाल, पुल जो जल था, उसको आपने असर जोह। मही, अपह, मही के तात्प्रया, इस्तृत, महान जल। इस्त्रिलिंग में मही विसर नहीं रहेगा ना। देरी कारांत है। मही शर्देश से पृत्वी लेंगे तो नहीं हो पाएगा। कि सर्जना आपने इसर हिंद्र पृत्वी नहीं ले रहा देखिए। जिस बल के द्वारह आपने समधर प्रयंत विपुल जल राशी। महत जल राशी। आक स्थ्थ्रिंग होने से मही रहस्विकार लेना और तृत्या के भवचन नहीं होता है। नित्रिश्व नित्वोचनांते, उसलिए मही ही करके वो विस्तृत जल का वाचक होगा, विस्तृत व्यापक बान जल, ऐसा अरत में, कि ये इस त्रीलिंग वाला मही शब्द लेंगे, फिर रेफरी हो सकता बीच में, दीख रह ना रह, सूँ, वो नहीं हो सकता, वो दीर कार मैं, वो ये बने गा, स्तिलिंग में, इस नamकारनी होगा, जैसा हरी, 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 हरícia, हरी, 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 पुलिंग में होता है, स्तिलिंग में चृत जल के ईर से लokrat, नहीं हो भी चाहिए, सुनांते ह Otherwise बन भीर घुथेह, सुना तो नहीं होल झार, सब्दीर, सब् बुसर नहीं होगा रो रो गया इसे नहीं अर्थ के विपुल चल महिकर्थ विपुल चल राशी कि आपने स्रजना किया है यह सब तत्थ हे इंद्र ते शवह यह सब आपकी महिमा है सत्या स्वस्य महिमा असी इंद्र स्य यो महिमा है यह इंद्र आपकी जो महिमा है बलात्पे का जो महिमा है बुरत बलात्पे का महिमा वह सब कुछ सत्य है ऐसा होते विशन न नशे वो कभी नश्ट नहीं होता नाशम न प्रापन तित्यरता यम्क्षोनिर यादय को प्रत्वी लिया यम्क्षोनिर अनुचक्रत उस महिमा का ही यह अक्षोनी बने प्रत्वी क्या कर रही है अनुगमन कर रही है आपकी महिमा का अनुगमन कर रही है दोनों मर्यादा मेरा रहे है ना पृत्ति फैल कर समुद्र को खतम कर रहे हैं, ना समुद्र पृत्ति को पर फैल रहा हैं, अपने मर्यादव में आपके बल क्या अधर परिटिके हुए हैं, इंदर की मामला है तो पूरा, लेकिन पूर पश्कादा है, आगे और मंत्र पड़ें, आपको पता लेगा हैं, इंदर शब्त गारतिया ब्रुम ही लेना पड़ेगा, परमात्मा, अमूल का थोड़ा इसा देखें, सत्या स्वस्य महिमा इत्यादेर, आइंदर सुक्तस तत्वया भी, किसी इंदर सुक्तस तत्वया भी अगला हिस्सा इसी में आ रहा है, तत्वायामी सुवीर्या, वहाँ पर ब्रह्म कश्रवन वरा है, प्रह्म शुरुत्या, इंदर सुर्यम अरोचयत, एक तो ब्रह्म सब्त साक्षात आ गया है, दूसरा वहाँ पर इंदर को वी प्रकाश देने वाला, सुर्य को वी प्रकाश देने वाला, कोण होगा वो, प्रह्म होगा, इंदर तो दे इंदर रूपय अधिस्थान में ही धारित है तो इंदर देवतात धारन किया वह नहीं ना तो ब्रह्मय अधिस्थान है इत्यादी सूर्य प्रकाशकत्प लिंगेन अचा और सूर्य को भी प्रकाश करने वाले यह लिंग की आदर पर भी जोते रितिकरन नहीं है ना चुत्र करन केतिन उसके अधिकाशन कि को अनकम से थाइप और सिर्भन पर नियांग ईगिच यह फाय राब्र और गो रहिके शान उसके आदर पर शु अर्व कि मैंदों को शत्तिक ऐसे इसको गटाना चाहिए जुत्र अधिकर्णन न्यायन सुक्त से परमेशर परत्व व्यवस्तितेर इती तन्न अवुत्तर मंत्र के साथिक तत्वायामी सुवीर्यतत ब्रह्म पूर्वचित्ते कथे पूर्वचित्ते पूर्वतन मरशयों के द्वारा चिंतन्य उस सुवीर्यतत ब्रह्म वह ब्रह्म सुवीर्यत ब्रह्म पूर्वचित्तेर इती तत्वायामी ऐसे उस तत्व का मैं आश्रे ले रहा हूँ जिस तत्व को पूर्वकाल रिष्यों ने अपने चित्वे ध्यान करने के लिए अनंत अपारशिक्ति संपनुस ब्रह्म को मान कर गे उस तत्व को ध्यान किये थे या शरण में गए थे ये न जिसके ही बल पर आयतिव्यों आयतियों से धन लिया आपने इंद्र ने और भ्रगवे धने ही थे भ्रगव महार्शी के लिया आपने हाँ क्या हात ने वो समस्दन को संसार का हित्वे दे दिये थे ये न प्रसकन्वम आविता और जिसके बल पर अपने प्रसकन वरिशिकी भी आपे रक्षा कर दी थी इंद्रो महारोदसी पप्रथत इंद्र ने अपने बल के ही प्रभाव से त्यों लोग से पृत्वी लोग तक सारे विस्तार को किया है प्रत्विस्तार पप्रथत ने विस्तार किया चवा इंद्र सूर्य मरोचयत ऐसे वा इंद्र ही शवा में अपने सामर्त से क्या किया सूर्य मरोचयत सूर्या जितने भी उम सब गो प्रकाशित किया इंद्रेह विश्वा भोनान ये मिरें और जितने भी विश्व है इंद्र में ही ये समस्त विश्व नीथ है इंद्रे सुवाना से इंदव हो इंद्र में ही ये इंदवा चंद्रमा और उसके साथ ही जितने नक्षत रादी यह सब उसी में ही सुशोभित हो रहे हैं सरवादिष्ठान सिद्ध होगे इंद्र जो सरवादिष्ठान है सरशक्तिमान है सरवप्रगाशक भी यह सिद्ध हो रहा है इन हेतुवन से दुस्पष्ठ है इंद्रशाद के हाशुद्ध ब्रह्म है अतेवासोश्य महिमा कोभी उसी हिसाब से उब्रहम की गुणों को सत्ति ना मनना होगा इति तन्न स्वरूप महत्य को ही यहाँ पर हम स्थ मानते CCP स्वरूप भूता गुण मानना जा रहा है उनको हम स्थ मानते जो स्वर्व पूता नहीं है अविद्ध्यादी साथ ध्यारोपित है उनको हम कभी सत्य नहीं मान सकते यह ध्यान करने के लिए उपासना के लिए मन को एक आग्र करने के लिए कुणों को गतन किया गया है ताकि मन जो है किस चीज को लेगा इस ब्रह्म को चिंतन करेगा क्योंकि इसकि बहुत दैनी स्थिति है मन बुद्धी का आदत पड़ा हुआ है इसको कोई ने कोई आलम बन चाहिए विना आलम बन का ये चिंतन करने सकता इसलिए गुणों का कतन जहाग गिया जा रहा हो उन गुणों को हम सत्य नहीं मानते उकल त्वार है ब्रह्म तक पहुँचने का साधन है माध्य में बुद्धे रवताराया मांड़ के मिसलेगा इस बुद्धी को उसमें उतारने के लिए सीड़ी जैसा सीड़ी आए है यही ब्रह्म नहीं है यह सत्य नहीं है जिस अनेतर इस प्रकार से उसके आदर पर समझे ज़रुप महत्व है उसको ہम सत्य बांदते ज़र निर्गणत्य सुर्थ के विरोज हो गया वे हम सत्य नहीं मानते और शष्टि तो कहा है न ब्रह्म का है इंद्रस्य यह सब शब्द स्पष्ट दीख रहा है यहां पर तक है बात सीए शष्टियाहा उपचिरितत्वाद शष्टि को आउपचारिक माने राहो शिरक के समान अभेद में भी आउपचारिक हो जाएगा इन सब गड़ों के सुरुप मान को तो हमें कोई दिकती नहीं है कि निर्गो होगा पर शष्टिका क्या होगा कि अउपचारिक अभेद में भी वावार शष्टिका हो जाता है धर्मान में भी व्यावारिक सत्य तो पुखते हैं अत्वा छोड़ों इन धर्मों को व्यावरिक सत्य तो मातने कथर कर ला है सत्या स्वस्या महिमा सत्य शब्सिया पारमार आठसूतर था एक एक चोवीस जिसके सिद्धान पर सर्वाव भास गत्व जाजा है वो इस ब्रह्म को बोधक है वाक्यों ऐसे उन्होंने निर्णई दिया था तद अनुसार यहां सब लिया उसने सिद्धान थे नियुए ब्रह्म के तरह मुद्गोणों को सत्य मानना है पर किसे प्रक्रिया बैमान लिया जाए और सबसे सरलोपा यही है इसको आप व्यावरिक सत्य तो ले लो कि अंद्याकाल में उपासनाद्य रथ गोणों की शत्यता कथन किया गया तो से तक व्यावरिक सत्य मान लेने से कहीं कोई उरुद नहीं रह जाता है तब कहता है रह सुर्थी काती है जा निए व्यावारिक सत्य करके जिन्पदार्थों को कहा रहा है औन वाभरिक सत्य हुंका भी अधिश्थान भूता है, यह परकोर हैं, यह इसे निर्वतिशिय शथ्थो का प्रतिपान के साथ विरोध हो जाएगा, फिर भ्रह्म के जो अधिश्थान थे वक्यों में वाभरिक सत्य मानुगे तो अधिश्थान तरुपत्ते इस्चा अर सबस इसे अधििस्टान तो चाहिए, जिसमें सब्टिकी हों। सारा उसी में रहता है, सरवाजिष्ठान आपके सुक्त में दिखाए दे रहा है, इसको ब्रह्मे सिद्ध करना है, आपने स्विकार करना होगा, इसके लिए भी ब्रह्मे पारमर्सत्य मनन पड़ेगा, व्यावारिक सत्य कभी सरवाजिष्ठान नहीं हो सकता है, लोग विरु तरदि काजा कि ब्रह्म oraz सरवादिस्थान तक निर्वा करने के लिए आप फिर उस ब्रह्म में शुक्ति आदी के समान विश्थार्मी महन लो लो इस गल्पित रजटादी का दिष्थान कौन है? शुक्ति शुक्ति है ना? रजटादी के अदिष्टाने हों इस कुण इस रजटादी के संधेक है? एक विशे自दृ माला ना शुक्तित ता उचा ने ब्यावर्च समर मतलब नी है हम क्यों ब्रयावर्च बनेंगे उसको Мосva पो सुआ है हैं एस रजट आधी के सान्द पारमार्तिक है वह थैसे को अप लोकिक पारमार्तिक कह देते हो एक दिश्टी से विचार करो तो जो जिसका अधिस्थान ऍभर्मान फेस्ट को ते Значит कर ये साथ्में को अधिकाना जुकति में किया थेद को शुक्ति में शुक्ति तुरम वी दर्माहिया नहीं हिको य। उसि यह प्रकार से पton अधिक नुबर्माह सतना नहीं खुकति parties आपके नियम के अनुसार व्यावरी चगत के पेश अधिक सत्तावला प्रहमान लिया जो भी अधिक सत्तावला तो वो किंची दर्मावच्चिन होता हो देख रहा हो ना शुक्ती में सशुक्ती बतो प्रहम भी किंची दर्मावच्चिन सबुन हो जाएगा आपने अजिश्टानुत्व कहा हमने मान लिया तो अजिश्टानुत्वा देव उसे विर सविशेश विमानना पड़ेगा शुक्ति के समानु तो उसे दानती गता है निर्विशेश में भी अजिश्टानुत्व संभव है यह बातम पूर में सिद्ध कर चुका हूं सरवाजिश्टानुत्वा पादन हम पूर में कर चुके हैं निर्विशेश ब्रह्म में भी सरवाजिश्टानुत्वा हो सकता है नच पृतग्गात्मान इत्यादि शुर्तिशु सुर्टिश मिर्ठ्यों में सपस्ट है मेरे सहुण रुप को जानता है उसी को मुक्ति मिलेगी नेर्गण फेरकुन करके चलनाने वालों को कभी मुक्ति मिलेगी नहीं साफ सब्दों से कह दिया गया है प्रतक आत्मानम ऐसे शुर्थी है श्वेता सुत्रो प्रिशत प्रतक आत्मानम प्रेरितारंच मत्वा प्रेरिय प्रेरिय का भाव से जीवर इश्वर में भेद को जानने वाला वही वेक्ति मुक्त होता है जो प्रेरिता परमात्मा में प्रेरियो जिवात्मा से पृतक है ऐसे जानने वाले मुक्त होता है ये कहा दिया सपस्ट ही श्वेता श्मत्र में एक च्छे शुरू में ही जा विचार आरंब हुआ है और ये कहीं का स्मृति दे रहे हैं यो माम अशेश दोशज्जम अशेश देश उजजित है रही थै नस्ठवच्चो का है जिसका ऐसे जो मुझको गुण सर्वस्व ब्रुण हुतम संपूर्ण गुणों से युक्त ऐसे यो जाना थी जो जानता है असमई प्रसन्व हम उसकी पृति में आत्यंत प्रसन्व करके मुक्तिम्दध्याम नचान्यता मैं मुक्ति देता हूँ और अन्या जो कहता है मैं प्रम हो उसको कभी मुक्ति नहीं देता हूँ एक गीता में भी देखी पांच मैत्यां थिस्वाश लोग भोगतारं यच्चत पसाम सर्वलोक बहेश्वरं सुर्जं सरभूतानाम ग्यातामाम शांतिम रिच्छती देखो सपस्ट बोला जो मुझे को कैसे जान रहा है एसा विशेशनों से विशेट जानने वाला वही शांत मुक्तिम प्रापनोती रिच्चत प्रापनोती यह कि तब आदी का भोगता परमात्मा है सकल लोकों का इश्वर परमात्मा है सकल भूतों का सुर्द वा परमात्मा है ऐसे जो मुझे जानता है माम जात्वा ऐसे जानकर मेरा चिंदन भजन करता है वही शांतिम रिच्छती वही मुक्ति को प्राप्त करता है। इसे शुर्ती और समृतिया से पष्ट ही जीव प्रह्म भेद पूरवक्त उस ब्रह्म में सगुन जानने परी मुक्ति का कथन कर रहे हैं। और आप जब अरस्ती जीव प्रह्म का अबेद अनिर्गुन सिदगर ने में लगे हो। पैर में कुलाडी मार रहे वा पैर ठीक नहीं है पूर पक्षी कता है इत्याई सुमृतिशुचे सवीशेश ज्नादेवमोख्षोक्त spectrum सप्रकार ज्नाशेव, मोचगत्वमि बर जम दिन उत्य मॉपच्य ले को धम सत्व शित्य उपाय, सगुणो पासना, विध्यर्थ वादत या, साक्षात मुक्ति हेतुत्व, अप्रतिपाद गत्वात. ये जो आपने शुर्टिया लिया है, समुर्टिया कहे है, ठीक है ये भी सब मुक्ति के कहर है, लेकिन साक्षात कतन नहीं है। परमुक्ति का कारणी बूता है निर्गुन का साक्षात कारण। उसमें उपयोगी क्या है आपका अंतक्कन की सुद्धी, सत्वुद्धी। उसके उपाये बूता है सगुणोपासना। उस सगुणोपासना विधी का अरतवाद रूपा है जो वाकिया अपने पृतगा अत्वानम बोकतारम दिखाया। शुद्धाशतर का। निर्गुन का वाक्य के साथ जुड़ा हो एक वाक्यशेश नहीं है वो, सुगुन वाक्यशेश है वो, सुगुन वाक्यशेश होने से वो अर्थवाद परक है, वहाँ जो फल बताए जारा मोक्ष उसको अर्थवाद मनना पड़ेगा, साक्षात मुक्ति है तो अर्थवाद, साक्षात मुक्ति का हित वो नहीं हो सकता है। यह मेवा गीता का भी नवमध्या है। उपासना शटक में चल रहा है। वहां में जो कहा जाता है मुक्ति की बाते हैं। वो भी हमेशा ही समझना चाहिए अर्थवाद है। यह में एक और अग्यात जो सुवर्ति जुसका पतानी पाहला जो लिया इनोंने जो जानकर मुक्ति उसको मैं मुक्ति देता हूं। यह भी सगुन उपासना का स्थृति परकि उसको भी लेना चाहिए। अर्थवाद परकि लेना चाहिए। तो नचे निर्गुन क्ञानात मुक्ति शुर्थि रभी तथाता तग़न क्ञान से topic shurty दुभी अर्थवाद मानलो। सब ग्याण वाक्ययों में जायव मुक्ति को अपने अर्थवाद गया दिया। तो निर्गुन वाक्यों के सहा पटित, जो मुक्ति वाक्य हैं, उनको भी आप अर्त्वाद मान लेजें, निर्गुन परम की प्रशाम सा मात्र हैं, ऐसा नहीं कह सकते हैं, तत पर अथत पर अभ्यम वैश्म यहाद, कई बार है तुद दे चुका हूं, तत पर अथत पर अथ और हम निर्णाई देत थे हमेशा, निरुन पर अथत पर अधत पर अभ्यम यहाद बादक हैं, आप अठक निर्णाई नहीं नहीं दे सकते हैं, आपे अपुच अप्तक तो अर्थवाद कोटी पे नहीं ले जा सकते हैं। एक तुझे दिया। सगुन ग्यानों का दो तीन दिन फल बता रहें। मुक्तिपल पता रहें। दिश्टपल पता रहें। एक फल तो बता ही नहीं रहें। तो मुक्तिपल प्रदान केसे महना जाए। इसलिए दिश्टपल को कोई माँ चा रहा है। उसके और सारु पासना कर रहा है। कोई अदिश्टपल के लिए कर रहा है। इसे मुक्तिपल मानना संभवी नहीं है। कि फलांतरश्रवन आच्चो। इसलिए नाश्य अब्रम्वित कुले भवती इते फलांतरश्रवन निरुण ज्ञाने आपी। निरुण ज्ञानों में भी फलांतरश्रवन हो रहा है। नाश्य अब्रम्वित कुले भवती मान्ड़क्यो परिषद दस्वे मंत्रे में आया हुआ है। मान्ड़क जेसे प्रदम स्रेष्ट परिषद में भी निरुण वाक्य के साथ में भी फलांतरश्रवन हो रहा है। इत्या फलांतरश्रवन निरुण ज्ञान आपी। इत्या फलांतरश्र परिषद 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 परि वो भी समान हो जाएगा और दे रहा है सायोग पडिक टुनियाई को अभे फ़लत वुकति रुपी समाना सेयोग प्रचत टुनियाई को मान लो वह भी can is a और मिलेगा गई जीते घीम लगोमरने के बाद मिलेगा के दोनों मरन ले जिए दिश्टफल तो जीते हो भी मिलेगा अजिश्टफल मरने की बाद मिलेगा वसको मुक्ती भी मिलेगी तीनों वे जाया जो तो करम से हो जागा तीनों भी मिलेगा जैसे विनयोग करने के लिए आपने वालिया है गोदोन पात्रेन एक ददी का भी आया ददना जोती, दधी को अंगत्मन विन्यो कर दिया, याग में, दश्मन में याग में, और उसी दधी में आप विशेश और फल बता रहे हो, और दधी आपको स्वर्ग देगा, ये इंदरी काम करेगा, प्रतक प्रतक उसका संयोग प्रतक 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 उसका संयोग प्रतक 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 उसका संयोग प्रतक प्रतक उसका संयोग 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 क्रत्वर्त भी हो सकता है पृर्षार्थ भी हो सकता है are now clearka찾ओ के ऐल-करत भाले हंगहोते हैं के यद पृक्रत्वाद भाले हंगहोते हैं और कज ऐसे न क्ष canशन अंगहोते हैं यह करत्वर्षार्थ अभयारत अख्य व्हय व्हयत्वे यह new laws जो गयाने कुछा हुआ को आखे और करत पुर्षारत कहाँ है का फॉल्ग कहा है कि अदें संयोग पृतक वांग रितक हो तो बी योजग वाक्या अलग अलग उने जागें इसने दधना जोती वह विनियो कर रहा है यगी के साथ और दधना यह भी दधना बोलती है ना जा लग विनियो गोगिया दो परशाग विनियो वाक्योने से दोनों फल हो सकता है पुरशारति के लिए ओगया वो, व क्रत्वन के लिए चाहट चाहटं के लिए। पुर को सम्पान के लिए हम ज रखे का później को गए। तो गाम लिए। अजिती के लिए। और जर्भीमेद पुरशारति से लिए लिदे लिए। मैं कामर बरुख के लिए। उसे और यहाँ पर लेलो, चाहे सवुन वाग को जया निरुण वाग क्यों, दोने जगा हमें स्रवन मिल रहा है, फलांतर स्रवन हो रहा है, इसलिए स्वियो प्रत्रग्द नियाएन उपे फलोक्तिरपी, समाना, यद्यपी, समाना, तथापी, फिर भी, अधिष्ठान, तत् फिर भी अंतर आपको मान नहीं पड़ेगा, सिध्धानती कहता है, क्यांकि यहाँ पूरपशे दिमाह में क्या है, नाश्य, अप्रवित्कुले भवती, इतिष्ठफल है, और ज्ञाना देवतु के वल्यम, इतिष्ठफल होगा, मुक्य बुक्ति के लिए, दोने अतत्व के अवगाईतों, और अतत्व के अनवगाईतों, भेद के आधर पर निर्वन वाक्या और सोगन वाक्या में बला बल में निर्वन वाक्या प्रवल हो जाता है, सोगन वाक्या दुरवल हो जाता है, सोगन वाक्या दुरवल हो जाता है, सोगन वाक्या में लागु क निर्गोन ज्यान में जो मुक्ती रुपी एतुत के प्रति पाथन किया जाता है, वाइसे स्वगुन वाक्ति में प्रतिपाथन नहीं कर सकते नहीं, स्वगुन ज्याने चन्य मुक्ते अवांतर gardening अच्छो असंगे अस्वन ग्यान से होने वाली मुगति गो आवांतर मुग्ति मानलो यह शह्णवादी शह्यवादी यह पभड़ दो महतें निचले मुक्तियों को ऐसा गुण बाकिसे प्राप्त होने हैं, फल बता देना आप, क्या पत्या हो, सालों के सारों पियों, सायों जो जो है ना, इसा भए सामी पियों, उनको ले लीजेगा, सार्ष्टिता, तद रूपता के वद, मुक्य मुक्ति हो जाएगी, इस प्रकार स प्रवस्ता दे सकते हैं, तो पूरपश कहता है, ये विवस्ता आपका कहना ठीक नहीं है, नच पुन्य पापे विधूय, इति सर्वकर्म निवर्त्युकते है, प्रमुक्तितो मेव, इतना वाच्यम, क्योंकि मुआ पर कार है, यदा पश्यक पश्यते रुक्म वर्णम, ब क्योंकि गाता है, पुन्य पापे विधूय, इति सर्वकर्म निवर्त्युकते है, सर्वकर्म की निवर्त्य कही गई है, अतेव परमुक्तितो मेव, सर्वकर्म की निवर्त्यों मेव, मुक्ति मुक्ति माननी चाहिए, अवांतर मुक्ति क्यों कहा रहा है, इतना चवाच्य अस्य प्रमतत्व साक्षातकार हित्पत्रिप्त कर्म परत्पात यह जो है ब्रमतत्व के साक्षातकार के कारणी भूता जो कर्म है उससे भिन कर्मों की निवर्ति के और कहा है कर्म के विसे तो प्रम साक्षातकार भी होतना है आपके प्रारदकर मोहिश्रीर का ब्रहमग साक्षातकार की अनकूल है तो इस जन्मे प्रहम साक्षातकर होगा नहीं तो अगले जन्म के यह होना है जितने भी रोलो इस जन्म में होने वाला नहीं उपदेश सासरी के चोथे प्रकरण में ये सिद्गिया भाशनकारवा ये प्रार्वध में नहीं है तो इस जन्म मोक्ष होने वाला नहीं अन्नेक चन्म के अभ्यास से वो अंतियम शर्व के जन्म के प्रार्वध ये ऐसे होता है कि वह आपको ब्रह्म साक्षातर होके रहेग इन प्रारत नहीं है तो इस ब्रह्म साक्षातर नहीं है ये जन्म प्राव्यास में लगे रहे हो इसे लिए अभ्यάस में लगे रहा हो क्रमम्क्ति हो सकता है इंग्रमम्क्ति आ जो हागन करके थ्क fent Anch everyone अगाउन कर दिया हमुझ कर दिया वह तो ही लगए-लग लगए करते लेकिन मुक्कई चीजें विचार करके देखतें पर भी यही लगता हैाज जितना भी प्रहतर कर लें कि concept कर अभिछे आ थाउन्म प्रारथी वृृद impose अभिशलत है बन जाता है इसे को तो गानिशन भे वारश नहीं है आप नहीं चाहरे हैं गलत करना तो अभी आप सी क्यों हो गया माप पुर्शार्ट कहां से ऊगया प्रारत ही आपकी पूर्शार्त्य प्रतिबंदक बन गया इसे ना चाते होगो करना पड़ रहा है प्रवल हो गया हो अवे अपने अपने तरक्षे लोगों की वो चित्वी लगता है इसे ने बाचकर्वाच चौत्य प्रकणुश को उठाया है आच्छा तस अशिय ब्रह्मतत्य साक्षादकार हे तु से अत्रिक्त करवपरत्वाथ अविद्यानाश अभावाच्य और इस मंत्र में अविद्यानाश का भी गतान नहीं हुआ है कि अल पुन्यपाप का नाशी बात कई हुए कार्ण तो रहा है ना कार्ण बना रहे तु पहईदा क्या कार्ण श्ठोतरे गा फिर कारी बन जाएंगे इस कार्ण बैठी विए महाँ अविद्या बैठी विए फिर पुन्यपाप बनालेगी वो अविद्यानाश जब तक नहीं है तो मुक्य मुक्ति नहीं मानी जा सकती है तरह और ते सर्व संश को सान्जे नज़ कर दिया न है अभिदया ही ते उसका बेदन हो गया अभिदया सब्स्क्या हथ इसके न लत प समें हो गई हम आगे शनःम की लब कर्म नी रहा गया तो अहीं कर दिया हम आद मातरे शीलब कि einem की उसके आवे भी पे दो है, सरसंशिनी वृत्ति, सर्वकर्मनास. जब हिर्दे गरंदी बिदन कब हुआ? हम सिदो उसी को लेंगे. तर्समिंदिष्टे प्रावरे, बिटिती हिर्गरंदी ही. परस इतरी मुक्या हमारेंगे वहाँ. बागी दो हिस्सा क्यों आनुशिंग है. इसे इनका कहना है, अविद्यानाश भावच्चा परमुक्तित्व असित्य है. परमुक्तित्व की कतना आप नहीं कर सकते.